आज से मैं आपको हर मंडे को ऑटोमोबाइल न्यूज देने का कोशिश करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले न्यूज से। मारुति सुजुकी फ्रॉन्क्स में एक नया वेरिएंट को ऐड कर दिया गया है। यह वेरिएंट डेल्टा प्लस ऑप्शनल है। यह वेरिएंट डेल्टा प्लस के ऊपर बेस्ड है और लगभग पंद्रह हजार रूपए यह महंगा है। पंद्रह हजार रूपए आप दे रहे हैं तो आपको इसमें सिक्स एयरबैग भी मिलता है। अगले न्यूज की बात करें तो टाटा नेक्सॉन पर एक लाख दस हजार तक का प्राइस को कम कर दिया गया है। एक्सयूवी थ्री हंड्रेड के लॉन्च होने के बाद इसका प्राइस को कट कर दिया गया है। अगली अपडेट की बात करें तो महिंद्रा की तरफ से बैक टू बैक बड़े बड़े लॉन्चेस हो रहे हैं। महिंद्रा 2030 तक 16 नए एसयूवी को लॉन्च करेगा इंडियन मार्केट में। इस 16 एसयूवी में पेट्रोल, डीजल, हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक भी रहने वाली है। महिंद्रा अपने कैपेसिटी को भी बढ़ा रहा है, बहत्तर हजार यूनिट तक करने वाला है। अगली अपडेट की बात करें तो टाटा मोटर्स की तरफ से अल्ट्रोज रेसर को बहुत जल्दी लॉन्च कर दिया जाएगा। इसका लुक इंटीरियर पहले ही टाटा ने दिखा दिया है कि वो कैसा होने वाला है। ऑटो एक्सपो में अनवील भी कर दिया गया था। टाटा की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, वो भी नेक्सॉन के फैन के लिए है। टाटा नेक्सॉन को स्पाइक किया गया है, वो भी पैरानोमिक सनरूफ के साथ, क्योंकि इसके सेगमेंट के जो XUV 3xO है उसमें पैरानोमिक सनरूफ आता है। तो क्या इसी की वजह से हो सकता है कि नेक्सॉन के जो सेल्स है वो कम हो गई है। इसी की वजह से टाटा ने सोचा कि नेक्सॉन में भी हम भी पैरानोमिक सनरूफ दे ही दे। बात करें अगली अपडेट की तो XUV 3xO के जैसे ही बुकिंग ओपन की गई, एक ही घंटे के अंदर पचास हजार प्लस यूनिट बुक हो गई। अब बात करते हैं अगली अपडेट की, Kia EV6 के facelift को ग्लोबल मार्केट में डेब्यू कर दिया गया है। इसमें आपको पहले से भी ज्यादा बड़ा बैटरी मिल रहा है, लगभग 84 किलोवाट का। यह इंडिया में 2025 तक लॉन्च की जाएगी, क्योंकि यह इंडिया में सीबीयू यूनिट के जरिए आती है। अगली अपडेट की बात करें तो महिंद्रा थार, आर्माडा और टाटा कर्व को एक साथ स्पाई किया गया है, वो भी टेस्टिंग के दौरान। हो सकता है कि महिंद्रा थार जो है वो इसी साल 15 अगस्त के दिन लॉन्च कर दी जाए। अगली अपडेट की बात करें तो वो भी महिंद्रा की तरफ से ही आ रही है। स्कॉर्पियो एन एडवेंचर एडिशन को लॉन्च कर दिया गया है साउथ अफ्रीका में। इसका लुक और डिजाइन आप देख सकते हैं। अभी तक कोई ऐसा कंफर्म न्यूज निकल कर नहीं आया है कि यह गाड़ी इंडिया में भी लॉन्च होगी। अगली अपडेट की बात करें तो टाटा के तरफ से टाटा हैरियर के ऊपर बेस्ड एक इलेक्ट्रिक एसयूवी को जो है वो नेक्स्ट ईयर लॉन्च किया जाएगा। ये टाटा की तरफ से कंफर्म किया गया है। अगली अपडेट की बात करें तो टाटा मोटर्स की तरफ से back to back new product को लॉन्च किया जा रहा है। बहुत जल्द ही टाटा की नेक्सॉन में सीएनजी वेरिएंट को लॉन्च किया जाएगा। यह जो वेरिएंट टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन के साथ आएगा, वह भी फैक्ट्री फिटेड सीएनजी के साथ। तो कैसे लगी वीडियो कमेंट में जरूर बताइएगा।